हेलो एब्रीवन वेलकम तो माई शानल इसमार्ड इजोन फॉर स्मार्ट एंसर्स तो गाईज आज की इस वीडियो में हम लोग कटफ सर्वे के वारे में बात करने वाले जैसे कि आपको पता है कि ससी सीजियल के एक्जाम आल्मोस्ट खत्म हो चुका है और मैंने आपर एक वी बहुत सारे कमेंट आ चुके हैं तो मैंने सुचा कि एक ओडियन्स पोल भी लगा जाए ठीक है तो मैंने यूटूब पे ओडियन्स पोल लगा दिया है जिसके थुरू हम लोग यहाँ पर इसली आपकी कटफ के माक्स को काल्कुलेट कर पाएंगे जैसे कि आप देख सकते ह यहाँ पर माक्स रेंज सेट कर दिया है कितने माक्स के रेंज के बीच अपने कोश्चन अटेम्ट किया वहाँ पर आप देख सकते हैं तो आप यहाँ पर वोट कर सकते हो 90 प्लस ही मैंने लगा दिया है तो इससे काफी अच्छा खासा आइडिया हम लोग को मिल जाए कितने स्टुयन्क के अटेंप्स है और ऐिसके बात किया है कि इससी ट्ळ में इस पर में बहुत जल् जैसी अपकी विडियो में बहुत जर्ड बनाऊंगा जर्सिंघक सके शेओं मीं जल्द हिस पर कितने अंबर ओफ अटेंडेंस लगें उस पर और बिसकस ऐ ठींग है three जैसे कि आपको पता है कुछ नमबर ऑफ फेक्टर पर कटफ यहां पर डिबेंड करेंगा ठीक है जैसा कि आपको यहां पर एटेम हो गया दूसरा आपका एटेंडेंस रहेगा तीसरा रहा है कि नर्मलाजिशन में कौन से सिफ्ट का माक्स जादा इंक्रेस करेगा उस पर मैं वीडि़ो बनाओंगई कौन से सिफ्ट का माक्स जादा इंक्रेस करेगा Sभी पर मैं वीडिो बनाने वाला हुं बहुत ही इंप्पॉर्टेंट वीडियो होने बाले आप सभी के लिए यह भी वीडियो काफी एंपॉर्टेंट है उन लोंके लिए जिन्होंने स race is दिसाल का आपको वोट करना है कितने आपके मांक्सा हैं तो आपको यहां पर कॉम्मुटी पर टैब करना है जैसे आप टैब करोगे यहां पर ओबन हो जागा दोखो मैंने आप ओडियंस पोल लगाई यह से सिजियल टायर वन के लिए इसकी इसकी कटफ क्या होगी कटफ सर्वे में कर यहां पर मुझे जानने है तो आप देख सकते हो यहां पर 85 वोट्स अल्रेडी हो चुके हैं तो जितना ज्यादा वोट्स आगा उतना ही यहां पर सही कटफ आपके लिए प्रडिक्ट होगा ठीक है तो आपको क्या करना है आपको सिंपल है जिस भी रेंज में आपका यहां कटफ प्रडिक्ट कर सके गाइस ठीक है तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाइबाई एंड टेक केर गाइस